तो यार अगर आप लोगों को भी पसंद है ओपो का रियल मी वन तो ये वीडियो आपके लिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से इसकी नेविगेशन बार को हाइड कर सकते और कस्टमाइज कर सकते हैं तो चलिए शुरू करत है मेरे पास है रियल मी वन यहां पर यहां पर यह ओपो का ही है कोई दुसरा मोबाइल नहीं है तो इसी के बारे हम बात करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं नेविगेशन बार दिखाई दे रहा है इसको कस्टमाइज करना है तो सब से पहले जाएंगे स्वाइब डाउन क चले जाना वहां पर आप लोगों को देखना है smart and convenient यहां पर देख सकते हैं साइद English में यहीं होगा मुझे सही से पढ़ना नहीं आदा पूरा क्यूंकि मुझे तो लग यही लगा है smart and convenient तो इस पर क्लिक करने बाद सबसे उपर आप लोग देख सकते हैं navigation keys उस पर क्लिक कर आप लोग देखेंगे कि आपके navigation bar head होगे और वह बार्स में convert हो चुके हैं तो यह आप लोग देख से तीन बार्स हैं तो इन तीन बार्स को किस तरह से आप लोगों को यूज मिलेना है मतलब अलग अलग customization इसके अंदर दिया हुआ भी है लेकिन यह जो सबसे पहले आप ल देखना तो यह recent application आप लोग खोल सकते हो तो इनको और भी हम कस्टमाइजेशन कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर लोग अलग अलग दिये हुए variant किसको आप चूज करना चाहते हो यहां पर आप लोग पूरा guidance दिया हुआ है तो आप लोग कोई भी चूज कर लि वीडियो पसंद आयागा आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै वारत दुआ में याद रखना